अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको soup की recipe बता रहे हैं। पाँच प्याली पानी पाँच अफराद के लिए। और गर्दनें ली है मैंने, इनको मैंने धो लिया। और चार गर्दनें बहुत होती है पाँच प्याली soup के लिए, तो ये गर्दनें डाल दीजिए। और एक टेबल स्पून नमक था, आप चाहे तो अपने हिसाब से डाल लें। छोटा पीस प्याज का, अच्छा फ्लेवर आता है इससे। और एक टीस्पून हल्दी। ये देखिए छोटे पीस अदरक के, ये छोटे छोटे पीस चार पांच थे पाँच प्याली के हिसाब से। और चार ही लहसुन के कलियाँ थी जो थी जवे लहसुन चार पीस। अब इन्हें मैंने हिलाकर उबाल आने के लिए छोड़ दिया था ढक्कन ढक के। ये उबाल आ गया था। फिर उबाल आने के बाद मैंने फिर हल्की आंच कर दी, हल्की आंच कर दें इसकी। फिर ये तकरीबन आधा घंटा पकाना है इसे हल्की आंच में। आधा घंटा पक चुका है ये हल्की आंच में। अब इसमें से जो डाले थे ना मसाले सारे वो निकालने। ये बहुत अच्छी आधे घंटे में तैयार हो गई पक्की। पाँच प्याली थी तो पाँच ही प्याली रहेगी, मामूली फ़र्क हो, हुआ होगा इसमें पानी कम होने में। ये बिल्कुल तैयार है soup. अब वो गर्दनों से गोश्त अलहदा कर लेंगे। ये रेशे निकाल लिए गर्दनों में से, ये रेशे निकल चुके। अब ये रेशे इसमें डाल दिए। और एक टीस्पून ब्लैक पेपर, आपको कम पसंद है तो कम डालें, थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी तो कर लीजिए आप। ये बिल्कुल तैयार है soup, सादा सा soup बनता है ये। बहुत से कॉर्नफ्लोर वाला पसंद नहीं करते, सादा पीना पसंद करते हैं। अक्सर बुज़ुर्ग लोग जो होते हैं ये इसी तरह का yakhni soup पीना पसंद करते हैं। ये बहुत बेहतरीन, बहुत लजीज बना था, आप बनाएं इंशाअल्लाह बहुत मज़े का बनेगा। और हमें दुआ में याद रखें। शुक्रिया।